नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
अयोध्या व वैष्णो देवी के लिए 18 मई को गौरव स्पेशल टूरिस्ट ट्रेन। अयोध्या में रामलला समेत कई धार्मिक स्थल के भ्रमण के लिए आईआरसीटीसी 18 मई को भारत गौरव स्पेशल टूरिस्ट ट्रेन को रवाना करेगा। नौ दिन के इस सफर में वैष्णो देवी, हरिद्वार, ऋषिकेश, मथुरा, वृंदावन व अयोध्या में रामलला के दर्शन किए जा सकेंगे। इतने दिन के सफ़र के लिए एक व्यक्ति को महज सत्रह हज़ार नौ सौ रुपये ही देना होगा। इतने पैसों में रहने से लेकर खाने तक की सारी सुविधा मिलेंगी। बता दें, बुधवार को शहर के एक होटल में आईआरसीटीसी के मुख्य पर्यवेक्षक निखिल प्रसाद व सहायक कुमार विनस ने जानकारी देते हुए बताया है कि यह ट्रेन 18 मई को न्यू जलपाईगुड़ी से रवाना होगी और 26 मई को वापसी करेगी। यात्रा करने वालों के लिए यह train Malda town, Rampur Hat, Dumka, Bhagalpur, Jamalpur और पटना में रुकेगी। इसके बाद ट्रेन की कोई बोर्डिंग नहीं होगी। सहायक अध्यापकों को मानदेय देने की मांग। Jharkhand राज्य प्रशिक्षित सहायक अध्यापक संघ ने सहायक अध्यापकों को वेतन भुगतान करने की मांग की है। संघ के अध्यक्ष सिद्दीक शेख ने कहा है कि विभाग के वेतनभोगी कर्मियों को अप्रैल का वेतन एडवांस में मिल गया है। सहायक अध्यापक सीआरपी बीआरपी को महत्वपूर्ण पर्व त्यौहार में मार्च का मानदेय नहीं मिला। सरहुल, ईद और रामनवमी के त्यौहार में मानदेय नहीं मिलने से अध्यापकों को काफ़ी कठिनाई हो रही है। इस पर अविलंब निर्णय लेना चाहिए। लोकपाल के आदेश के खिलाफ दिल्ली हाईकोर्ट पहुँची झामुमो। Jharkhand में सत्ताधारी दल जेएमएम के अध्यक्ष, पूर्व मुख्यमंत्री और राज्यसभा सांसद शिबू सोरेन और Jharkhand मुक्ति मोर्चा से जुड़े लोकपाल के उस आदेश को पार्टी ने चुनौती दे दी है, जिसमें लोकपाल ने आय से अधिक संपत्ति के मामले में सीबीआई को जाँच का आदेश दिया है। Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने लोकपाल के आदेश के खिलाफ दिल्ली हाईकोर्ट का रुख करते हुए याचिका दाखिल की है, जिस पर 23 अप्रैल को सुनवाई हो सकती है। पार्टी ने सुप्रीम कोर्ट के advocate on record Pragya Singh Baghel के माध्यम से दिल्ली हाई कोर्ट में याचिका दाखिल की है। दरअसल 22 फरवरी को लोकपाल ने आय से अधिक संपत्ति मामले में शिबू सोरेन के खिलाफ दाखिल शिकायत पर फैसला सुनाते हुए सीबीआई को जल्द से जल्द जाँच करने का आदेश दिया था। लोकपाल ने सीबीआई को इस मामले की प्रारंभिक जाँच छह महीने के अंदर पूरी करने का निर्देश दिया है। वहीं बीजेपी के गोड्डा सांसद डॉक्टर निशिकांत दुबे ने 2020 में लोकपाल के समक्ष शिकायतवाद दर्ज कराई थी। गोड्डा से बीजेपी सांसद डॉक्टर निशिकांत दुबे ने राज्यसभा सांसद व Jharkhand के पूर्व सीएम शिबू सोरेन व उनके परिवार के अन्य सदस्यों के खिलाफ आय से अधिक संपत्ति अर्जित करने का आरोप लगाया था।
हजारीबाग के बड़का गांव में दो पक्षों के बीच झड़प के बाद स्थिति तनावपूर्ण। हजारीबाग जिले के बड़का गांव में दो पक्षों के बीच मंगलवार को झड़प की घटना हुई थी, जिसके विरोध में बुधवार को बुलाए गए बंद का क्षेत्र में व्यापक असर दिखा। बुधवार को बड़का गांव में क्षेत्र के सभी दुकानें बंद रहीं। वहीं किसी भी स्थिति से निपटने के लिए भारी संख्या में पुलिस बल की तैनाती की गई थी। बता दें, मंगलवार को बड़का गांव थाना क्षेत्र छावनिया में कलश यात्रा के दौरान दो पक्षों के बीच झड़प हुई थी। एक पक्ष के लोगों ने कलश यात्रा को रोकने का प्रयास किया था, इसके बाद बात बढ़ गई थी। जानकारी मिलते ही पुलिस की टीम मौके पर पहुंचकर मामले को शांत करवाया था। बता दें कि साढ़ छपेरवा में नौ दिवसीय श्री श्री एक हज़ार आठ हनुमंत और विश्वकर्मा महायज्ञ का आयोजन किया गया है। इसे लेकर पहले दिन इक्कीस सौ महिलाएं कलश यात्रा में शामिल हुई थी। शराब टेंडर घोटाले में Jharkhand सरकार पहुंची सुप्रीम कोर्ट। Jharkhand हाई कोर्ट में राज्य में शराब के थोक और खुदरा बिक्री के टेंडर में गड़बड़ी की जांच की मांग वाली जनहित याचिका पर सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान सरकार की ओर से अदालत को बताया गया है कि इसके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में याचिका दाखिल की गई है। सुप्रीम कोर्ट में यह मामला सुनवाई के लिए लंबित है, जिसके बाद अदालत ने मामले की अगली सुनवाई तीस अप्रैल को निर्धारित कर दी है। राज्य सरकार की ओर से सुप्रीम कोर्ट के वरीय अधिवक्ता कपिल सिब्बल ने पक्ष रखा है। पिछली सुनवाई के दौरान राज्य सरकार की ओर से हस्तक्षेप याचिका दाखिल कर प्रार्थी और उनके वकील की साख पर सवाल उठाया गया था। इसके बाद अदालत ने दोनों का नाम जनहित याचिका से हटा दिया था। कोर्ट ने इस मामले पर स्वतः संज्ञान लेते हुए सुनवाई जारी रखने की बात कही थी। जेएमएम के पूर्व विधायक पौलुस सुरीन को उम्र कैद की सजा। झामुमो के पूर्व विधायक पौलुस सुरीन और नक्सली जेठा कच्छप को दोहरे हत्याकांड मामले में निचली अदालत ने आजीवन कारावास की सजा सुनाई है। दोनों पर ठेकेदार भूषण सिंह और राम गोविंद सिंह की हत्या करने का आरोप था। पिछले दिनों अदालत ने दोनों को दोषी करार दिया था। बता दें, पौलुस सुरीन और जेठा कच्छप ठेकेदार भूषण सिंह एवं राम गोविंद सिंह को गोली मारकर हत्या करने का आरोप है। घटना 27 मई 2013 की है। इसे लेकर मृतक के भाई ने खूंटी के कारा थाना में प्राथमिकी दर्ज कराई थी। दरअसल ठेकेदार भूषण सिंह पर साल 2013 में एक महिला के साथ दुष्कर्म करने का आरोप लगा था, लेकिन पुलिस जांच में दुष्कर्म का मामला फर्जी निकला और पुलिस ने जांच बंद कर दी थी। इसके बाद भूषण सिंह की गिरफ्तारी के लिए विधायक पौलुस सुरीन ने कारा में धरना दिया था। सीता सोरेन ने Jharkhand के हाल को लेकर बोला हमला। दुमका से भाजपा की लोकसभा प्रत्याशी सीता सोरेन ने अपने परिवार पर ही निशाना साधा है। उन्होंने कहा है कि जिन्हें मेरे पति स्वर्गीय दुर्गा सोरेन और बाबा ने थाली में परोसकर Jharkhand की विरासत सौंपी, वही अपने संस्कारों को भूल हमारी अनदेखी करते रहे। मेरे देवर देवरानी ने कभी Jharkhand के लिए संघर्ष किया ही नहीं, इन्हें तो थाली में परोसकर विरासत मिली है। सीता सोरेन ने आगे ये भी कहा है कि जो अपने परिवार के नहीं हुए तो यहाँ की जनता के कैसे हो सकते हैं, ये भला यहाँ की जनता के बारे में क्या सोचेंगे। इन्होंने तो प्रदेश को लूट और भ्रष्टाचार का चरागाह बनाकर रख दिया है।
पूर्वी सिंहभूम में मिट्टी धंसने से तीन महिलाओं की मौत। पूर्वी सिंहभूम ज़िले के बहरागोड़ा प्रखंड के माटीहाना पंचायत अंतर्गत धर्मपुर कोकमारा मौजा में मिट्टी धंसने से तीन महिलाओं की दबने से मौत हो गई। इस दुर्घटना में चार महिलाएँ घायल भी हैं, जिन्हें उपचार के लिए नजदीकी स्वास्थ्य केंद्र में भर्ती कराया गया है। बताया जा रहा है कि गाँव की कुछ महिलाएँ घर के आँगन लिपाई पुताई के लिए एक खुदे हुए तालाब में मिट्टी के ढेर से मिट्टी कटाई कर रही थी। तभी अचानक मिट्टी का ढेर गिर गया और महिलाएँ उसमें दब गई, जिसकी वजह से यह दुर्घटना हुई है। देवघर की महिला टीम ने लोहरदगा को 75 रनों से हराया। जेएससीए की ओर से लोहरदगा में आयोजित इंटर डिस्ट्रिक्ट अंडर 19 क्रिकेट प्रतियोगिता के लीग में बुधवार को देवघर टीम की टक्कर स्थानीय लोहरदगा टीम से हुई। इस मैच में देवघर टीम ने लोहरदगा को 75 रनों के अंतर से हरा दिया है। देवघर टीम की कप्तान सोनिया कुमारी ने 36 रनों की महत्वपूर्ण पारी खेली और दो विकेट भी लिए हैं। Sonia man of the match रही है। वहीं पूर्व टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करते हुए देवघर टीम ने 34.2 ओवर में सभी विकेट खोकर 155 रन बनाए, जिसमें पूर्णिमा कुमारी ने 36 रन, सोनिया कुमारी ने 36 रन और सुलेखा टुडू ने 13 व पिंकी ने 11 रनों का योगदान दिया है। प्रोजेक्ट इम्पैक्ट के तहत स्कूलों का निरीक्षण करने पहुँची टीम दुमका। राज्य परियोजना निदेशक के निर्देश पर प्रोजेक्ट इम्पैक्ट के तहत राज्य स्तर से पहुँची टीम ने सीएम स्कूल ऑफ एक्सीलेंस जिला स्कूल दुमका में बड़े पैमाने पर अनियमितताएँ पाई हैं। इस दौरान स्कूल परिसर में गंदगी दिखी, वहीं नए विद्यालय भवन हस्तगत होने के उपरांत भी कक्षा संचालन एवं साफ़ सफ़ाई का घोर अभाव दिखा। अधिकतर कक्षाओं में ताला बंद रखे जाने के कारण टीम द्वारा घोर नाराज़गी व्यक्त की गई। ऐसे में विद्यालय के प्रधानाध्यापक को तत्काल प्रभाव से मुक्त करने के लिए राज्य परियोजना निदेशक से अनुशंसा कर दी गई है। खूंटी से पीएलएफआई के दो सदस्य गिरफ़्तार। खूंटी जिला पुलिस ने अड़की थाना क्षेत्र से पीएलएफआई के दो सदस्यों को गिरफ़्तार किया है। गिरफ़्तार किए गए सदस्यों में सामू मुंडा और बोयर सिंह पूर्ति शामिल हैं। पुलिस ने उनके पास से एक कट्टा, दो गोली, पीएलएफआई का पर्चा और लेवी के दो हज़ार रुपये बरामद किया है। एसडीपीओ वरुण रजक ने बुधवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस कर बताया है कि दोनों पीएलएफआई के एरिया कमांडर लंबू उर्फ़ रांडुंग बोदरा के गिरोह के सदस्य हैं। दोनों अड़की के कोचांग, तुबिल, मोचिया और डोल्डा क्षेत्र में एरिया कमांडर लंबू के कहने पर संगठन के नाम पर लोगों के बीच दहशत फैलाने और लेवी वसूलने का काम करते थे। केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा ने तमाड़ में किया जनसंवाद। खूंटी लोकसभा भाजपा प्रत्याशी अर्जुन मुंडा ने तमाड़ प्रखंड के हुरुंडी, बाबूरामडीह, बारेडीह, कुंडला, बेगाडीह और सिरकाडीह में व्यापक जनसंपर्क अभियान चलाकर ग्रामीणों से संवाद किया। कहा कि आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में देश आगे बढ़ रहा है, हमें तीसरी बार फिर से मोदी जी को प्रधानमंत्री बनाना है। आज पूरी दुनिया में भारत का डंका बज रहा है। श्री मुंडा ने कहा है कि बीते दस वर्षों में हमारी सरकार ने हर वर्ग का ख्याल रखने का काम किया है।
वर्षों से जिस आदिवासी समाज की उपेक्षा की गई, उस समाज को सम्मान दिलाने का काम मोदी सरकार ने किया है। आज देश की सबसे बड़े संवैधानिक पद पर एक आदिवासी महिला बैठी हैं, जो हम सभी के लिए गर्व की बात है। रांची टाटा हाईवे से पुलिस ने अवैध कोयला लोड सात ट्रकों को पकड़ा। रांची टाटा हाईवे से अवैध कोयला लोड सात ट्रकों को पुलिस ने पकड़ा है। बुधवार को तमाड़ थाना के पुलिस ने कार्रवाई करते हुए रांची टाटा हाईवे पर दिवड़ी मंदिर के समीप ग्रेवाल पंजाबी ढाबा के पास अवैध कोयला लदे सात ट्रकों को जब्त किया है। साथ ही सातों ट्रकों के चालकों को भी गिरफ्तार किया गया, जिसमें सोना यादव, सुनील यादव, अशोक यादव, उमेश यादव, रामचंद्र यादव, विदेशी यादव और इंद्रदेव कुमार शामिल हैं। पुलिस को अवैध कोयला की तस्करी की सूचना मिली थी, जिसके बाद पुलिस ने यह कार्रवाई की है। सरहुल पूर्व संध्या पर सांस्कृतिक कार्यक्रम। सरना नवयुवक संघ के तत्वावधान में बुधवार को रांची विश्वविद्यालय के दीक्षांत मंडप में सरहुल पूर्व संध्या रंगारंग कार्यक्रम का आयोजन किया गया। डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी विश्वविद्यालय, जनजातीय एवं क्षेत्रीय भाषा विभाग रांची, सरस्वती हरिजन बालिका कॉलेज छात्रावास, दीपशिखा आदिवासी बालिका पीजी छात्रावास, आदिवासी बालक छात्रावास हातमा समेत 26 छात्रावासों के छात्र छात्राओं ने सरहुल पूर्व संध्या कार्यक्रम में हिस्सा लिया। इस मौके पर छात्र छात्राओं ने एक से बढ़कर एक आदिवासी नृत्य एवं संगीत कार्यक्रम प्रस्तुत किया है। लोकसभा चुनाव को लेकर गिरिडीह एसपी ने किया निरीक्षण। लोकसभा चुनाव को देखते हुए एसपी दीपक शर्मा ने बुधवार को नक्सल प्रभावित डुमरी, पीराटांड़ और खोखरा थाना क्षेत्र का निरीक्षण किया। ये तीनों थाना क्षेत्र की अति नक्सल प्रभावित इलाकों में गिनती होती है। एसपी ने पोलिंग प्रतिशत को बढ़ाने को लेकर इन सभी बूथों का निरीक्षण किए, साथ ही उन सभी इलाके के लोगों से मिले और लोगों से अपील भी किए कि निर्भीक होकर मतदान करें। एसपी ने एक करोड़ के इनामी नक्सली मिसिर बेसरा के पैतृक घर पर उसके परिवारजनों से मिले और परिवारजनों से भी मतदान करने की अपील की है। गढ़वा डीसी ने चुनाव की तैयारी की समीक्षा की। लोकसभा आम निर्वाचन की तैयारी को लेकर जिला निर्वाचन पदाधिकारी सह डीसी शेखर जमुआर ने गढ़वा और डंडा प्रखंड का दौरा किया। इस दौरान उन्होंने गढ़वा एवं डंडा प्रखंड कार्यालय के सभागार में बीडीओ, सीओ, सभी बीएलओ और बीएलओ प्रेक्षक एवं सेक्टर पदाधिकारी के साथ बैठक की है। साथ ही कई प्रमुख बिंदुओं पर समीक्षा कर आवश्यक दिशा निर्देश दिए। इनमें मुख्य रूप से एसडी वेरिफिकेशन, फॉर्म छः कलेक्शन, बीएफ एवं BAG activity report, postal ballot voters के लिए house to house verification report, मतदान केंद्रों पर एफएफ यानी मूलभूत सुविधाओं की उपलब्धता, कम्युनिकेशन प्लान आदि पर चर्चा की गई।
हथियार जमा नहीं करने वालों के लाइसेंस होंगे रद्द, पलामू उपायुक्त। जिला निर्वाचन पदाधिकारी सह उपायुक्त शशि रंजन ने लोकसभा चुनाव को देखते हुए सभी शस्त्र धारकों को 13 अप्रैल तक अपने लाइसेंसी हथियार संबंधित थाना में जमा करने का आदेश जारी किया है। जारी आदेश के मुताबिक जिला अंतर्गत वैसे सभी शस्त्र अनुज्ञप्तिधारी जिन्होंने शस्त्र जमा नहीं किया है तथा जिन्हें स्क्रीनिंग समिति के निर्णय के आलोक में शस्त्र जमा करने से विमुक्ति प्रदान नहीं की गई है, वे सभी 13 अप्रैल तक अपना हथियार संबंधित थाना अथवा वैध शस्त्र दुकान में जमा कराए। इसकी पावती रसीद संबंधित थाने में भी जमा कराना सुनिश्चित करें। ऐसा नहीं करने वाले लाइसेंस धारियों के विरुद्ध लाइसेंस रद्दीकरण की एकतरफा कार्रवाई की जाएगी। लोबिन हेम्ब्रम राजमहल से निर्दलीय चुनाव लड़ेंगे। Jharkhand मुक्ति मोर्चा के वरिष्ठ एवं लोकप्रिय नेता लोबिन हेम्ब्रम ने राजमहल संसदीय सीट से निर्दलीय उम्मीदवार के रूप में लोकसभा चुनाव 2024 लड़ने का ऐलान कर दिया है। साथ ही उन्होंने कहा है कि वह बागी नहीं हुए हैं, बागी झामुमो हुआ है। बोरियो विधानसभा क्षेत्र से निर्वाचित विधायक ने साफ कर दिया है कि वह निर्दलीय प्रत्याशी के रूप में राजमहल लोकसभा सीट से आम चुनाव 2024 लड़ेंगे। प्रेस कॉन्फ्रेंस करके लोबिन ने इसकी घोषणा की है। लोबिन ने कहा है कि झामुमो ने वर्ष 2019 में जिन सिद्धांतों पर विधानसभा का चुनाव जीता था, उन सिद्धांतों पर वह टिक न सका। उन्होंने कहा है कि पार्टी ने न तो लोगों को रोजगार दिया, न ही स्थानीय नीति का कानून लागू किया। लोबिन हेम्ब्रम ने कहा है कि राजमहल लोकसभा सीट से Jharkhand मुक्ति मोर्चा के विजय हांसदा इकलौते सांसद हैं, लेकिन इस बार जनता विजय हांसदा के पक्ष में नहीं है। किसी से भी जाकर पूछ लीजिए, हर कोई विजय हांसदा का विरोध करता है। तीन पहाड़ में मानव तस्करी के दो आरोपी गिरफ्तार। साहेबगंज जिले की तीन पहाड़ पुलिस ने मानव तस्करी कर चार नाबालिग को नोएडा ले जाते समय रेस्क्यू किया है। साथ ही मानव तस्करी के दो आरोपियों को गिरफ्तार भी कर लिया है। पुलिस को ऐसी सूचना मिली थी कि वृंदावन पंचायत के रामपुर स्कूल के पास एक टोटो से कुछ नाबालिग लड़की व लड़के को ले जाया जा रहा है। सूचना मिलते ही तीन पहाड़ थाना प्रभारी शाहरुख ने अपने वरीय अधिकारी के निर्देशानुसार टीम गठित कर मंगलवार की रात छापेमारी कर दो नाबालिग लड़की और दो लड़के बरामद किया है। बिहार के पूर्वी चंपारण जिला अंतर्गत मलाही थाना क्षेत्र के पंचरुखिए गांव के उमेश प्रसाद व मिर्जा चौकी थाना क्षेत्र के धनवास मांडरो की महिला सांझली मरांडी को गिरफ्तार कर लिया गया है। खरसावां में जगन्नाथ रथ यात्रा पर खर्च होंगे 18 लाख रुपए। Jharkhand का खरसावां में उड़ीसा के जगन्नाथपुरी की तरह हर साल भगवान जगन्नाथ की रथ यात्रा निकलती है। इस बार भी भव्य वार्षिक रथ यात्रा निकालने की तैयारी है। बारीपदा की तर्ज पर विशेष रूप से बने रथ पर सवार होकर भगवान जगन्नाथ, भैया बलभद्र और बहन सुभद्रा के साथ मौसी बाड़ी पहुंचेंगे। रथ निर्माण के लिए बुधवार को खरसावां के राजबाड़ी परिसर में विशेष पूजा अर्चना की गई। राजपुरोहित अम्बाज खियो आचार्य व मंदिर के पुजारी राजा राम सतपथी ने वैदिक मंत्रोच्चारण के साथ यहां विधिवत पूजा अर्चना की है। इस दौरान हवन भी किया गया।
पलामू में 60 वर्षीय रामचंद्र राम के घर पहुंचा जिला प्रशासन। चुनाव आयोग के एक निर्देश ने 60 साल के रामचंद्र की जिंदगी बदल दी। बता दें, रामचंद्र के गांव के लोग उस वक्त दंग रह गए जब देखा कि उपायुक्त समेत कई वरीय पदाधिकारी गांव आए हैं। रामचंद्र और उनका परिवार भी हक्का बक्का रह गया। मामला पलामू जिले के मेदिनीनगर का है। बता दें, कोयल नदी के किनारे आजाद नगर में 60 साल के रामचंद्र राम अपने परिवार के साथ रहते हैं। मंगलवार को डीसी समेत कई वरीय पदाधिकारी उनके घर पहुंचे तो पूरा परिवार दंग रह गया। रामचंद्र और उनके परिवार के सदस्यों को कुछ समझ नहीं आ रहा था। इस बात का यकीन भी नहीं हो रहा था कि जिले के सबसे बड़े अधिकारी उपायुक्त खुद उनके घर आए हैं। बता दें कि Jharkhand के मुख्य निर्वाचन अधिकारी के रवि कुमार से निर्देश मिलने के बाद पलामू के उपायुक्त रामचंद्र राम के घर पहुंचे। उनके साथ पूरी सरकारी महकमा भी था। नमाज पढ़कर टहल रहे पांच लोगों को पिकअप ने कुचला। देवघर जिले के कुंडा थाना क्षेत्र अंतर्गत देवघर सारवा मुख्य मार्ग पर घाटघर के समीप बुधवार की सुबह एक पिकअप वैन ने पैदल चल रहे पांच लोगों को धक्का मार दिया है। इस घटना में एक की मौत हो गई, जबकि बाकी चार लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। स्थानीय लोगों की मदद से घायलों को इलाज के लिए सदर अस्पताल पहुंचाया गया, जहां ऑन ड्यूटी चिकित्सक ने एक को मृत घोषित कर दिया। मृतक का नाम तफजुल अंसारी बाईस वर्षीय है। वह कुंडा थाना क्षेत्र के खागड़ा गांव का रहने वाला था। वहीं घायलों में हबूब अंसारी, तनवीर हुसैन, रियाज अंसारी और फिराक अंसारी हैं। सभी खड़गा गांव के ही रहने वाले हैं। इनमें से दो लोगों को प्राथमिक उपचार के बाद उनकी गंभीर स्थिति को देखते हुए बेहतर इलाज के लिए हायर सेंटर रेफर कर दिया गया है। अंतर विद्यालय वॉलीबॉल खिलाड़ियों का रजिस्ट्रेशन 22 तक। धनबाद जिला वॉलीबॉल संघ द्वारा सत्र 2023-24 में चौबीसवें अंतर विद्यालय स्वर्गीय पीएन कपूर अंडर 19 बालक वर्ग ट्रॉफी एवं स्वर्गीय शिवरानी कपूर अंडर 19 बालिका वर्ग ट्रॉफी एवं अंडर 14 बालक वर्ग ट्रॉफी वॉलीबॉल लीग चैंपियनशिप का आयोजन होना है। आयोजन एवं खिलाड़ियों के रजिस्ट्रेशन के लिए बुधवार को धनबाद जिला वॉलीबॉल संघ एवं स्कूल के फिजिकल एजुकेशन टीचरों के साथ वॉलीबॉल स्टेडियम में बैठक की गई। अध्यक्षता जिला संघ के महासचिव सूरज प्रकाश लाल ने की है। बैठक में निर्णय लिया गया है कि खिलाड़ियों का रजिस्ट्रेशन 10 से 22 अप्रैल तक होगा। वहीं 22 अप्रैल को होने वाली दूसरी बैठक में चैंपियनशिप की तिथि की घोषणा भी की जाएगी। क्यों लगती है फुटपाथ पर दुकानें? हाई कोर्ट ने सरकार से पूछा सवाल। Jharkhand हाई कोर्ट के जस्टिस आर मुखोपाध्याय व जस्टिस दीपक रोशन की खंडपीठ में फुटपाथ दुकानदारों के पुनर्वास को लेकर दाखिल जनहित याचिका पर सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान अदालत ने कहा है कि जब दुकानदारों के लिए शहर में वेंडर मार्केट बनाया गया है तो सड़क की फुटपाथ पर दुकानें क्यों लगती है? इस पर रोक लगाने को लेकर क्या किया जा रहा है? जस्टिस आर मुखोपाध्याय ने मौखिक रूप से कहा है कि वह लालपुर क्षेत्र में कभी भी निरीक्षण कर सकते हैं। फुटपाथ को बसाने की योजना के बारे में अदालत ने राज्य सरकार से जवाब मांगा है। मामले में अगली सुनवाई 15 अप्रैल को होगी।
बाबूलाल मरांडी गांडे पहुँचे, कार्यकर्ताओं से की मुलाकात। Jharkhand प्रदेश भाजपा अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी बुधवार को जामताड़ा जाने के क्रम में कुछ देर के लिए गांडे के बुद्धूडीह में रुके। कार्यकर्ताओं ने उनका गर्मजोशी से स्वागत किया। यहाँ से वह घासको गाँव में चल रहे नौ दिवसीय सतचंडी महायज्ञ में शरीक हुए एवं माथा टेका। इसके बाद गांडे विधानसभा उपचुनाव को लेकर कुछ देर तक कार्यकर्ताओं के साथ मंत्रणा की, फिर जामताड़ा के लिए रवाना हो गए। मौके पर भाजपा मंडल अध्यक्ष पुरुषोत्तम चौधरी भी मौजूद थे। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.